बिहार में बीते कुछ दिनों से लगातार फर्जी सिक्योरिटी एजेंसी का मामला सामने आ रहा है। पिछले दिनों भी हमने ऐसी खबरें आपको बताई थी। आज फिर से सीआईएसएफ की टीम ने एक फर्जी सिक्योरिटी एजेंसी चलाने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, जो खुद को स्पाइस जेट का ग्राउंड स्टाफ बताता है और लोगों को दिल्ली में नौकरी दिलाने के नाम पर लाखों रुपए ठग रहा है। सीआईएसएफ के द्वारा गिरफ्तार किए गए शातिर का नाम मनीष कुमार है, जो कि वैशाली जिले के जंदाहा का रहने वाला है। मनीष की गिरफ्तारी पटना एयरपोर्ट पर हुई, जब चेकिंग के दौरान सीआईएसएफ की टीम ने मनीष के बैग पर क्रू लिखा हुआ देखा, लेकिन मनीष का हुलिया बिल्कुल भी स्पाइस जेट के स्टाफ की तरह नहीं दिख रहा था। इस बात को लेकर सीआईएसएफ ने शक के आधार पर मनीष को गिरफ्तार किया, लेकिन जब उन्होंने मनीष के बैग को चेक किया तो उसके बैग से वो पास मिला जो एयरलाइंस कंपनियों के ग्राउंड स्टाफ की एंट्री के लिए बनाया जाता है। लेकिन कुछ देर की छानबीन के बाद पता चला कि वो पास डुप्लीकेट है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दरअसल शुक्रवार को मनीष स्पाइस जेट की फ्लाइट से दिल्ली जाने के लिए एयरपोर्ट पर पहुंचा था, लेकिन वहां उसके सारे सच सामने आ गई जब मनीष के बैग से वो पास मिला वो एयरलाइंस कंपनियों के ग्राउंड स्टाफ की एंट्री के लिए बनाया जाता है, लेकिन छानबीन में वो डुप्लीकेट साबित हो गया, जिसके बाद मनीष के बैग से रॉक्सी नाम की सिक्योरिटी एजेंसी का दो फॉर्म मिला जो कि फर्जी तरीके से बनवाया गया था। मनीष हैदराबाद और दिल्ली में नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी करता है और इसी फॉर्म का इस्तेमाल करके लोगों को बेवकूफ़ बनाता है और खुद को स्पाइस जेट का ग्राउंड स्टाफ बताता है। सभी जांच पड़ताल के बाद सीआईएसएफ की टीम ने मनीष को पटना के एयरपोर्ट थाने की पुलिस को सौंप दिया है, जिसके बाद पुलिस ने मनीष से पूछताछ करना शुरू की तो मनीष पुलिस को काफ़ी बरगलाने की कोशिश करने लगा। उनसे कहने लगा कि दिल्ली के एक होटल में मैं जॉब करता हूं, लेकिन जब पुलिस ने इसके मोबाइल को जब्त कर लिया तो मनीष के सारे काली करतूतों का चिट्ठा पुर्जा खुल गया। मनीष एयरपोर्ट पर नौकरी लगवाने के नाम पर अब तक ना जाने कितने लोगों को अपनी ठगी का शिकार बना चुका है। हालांकि मौजूदा में जितने भी पूछताछ और तहकीकात की गई है, इन सब से ये बात सामने नहीं आ पाई है कि मनीष के ठग के शिकार कितने लोग हुए हैं और उनसे कितने रुपए की ठगी की गई है। इसके बारे में अब तक कुछ भी पता नहीं चल पाया है, लेकिन पुलिस मनीष के मोबाइल को खंगाल रही है, जिससे काफ़ी सारे सबूत सामने आ रहे हैं। इससे पहले भी हमने आपको खबरें बताई थी जहां पर एक ऐसी कंपनी का खुलासा हुआ था जो लोगों को नौकरी के नाम पर वीज़ा देने का दावा करती है और उनके साथ फर्जीवाड़ा करके कंपनी फरार हो जाती है। पटना के भट्टाचार्य रोड में ओवरसीज नाम की एक कंपनी लोगों को विदेश भेजने का दावा करती है और उसके बाद लोगों से पैसे लेकर फरार हो जाती है। ये कंपनी लोगों को इराक और कतर भेजने के नाम पर अस्सी हजार रुपये ठगती है और इसके बाद इस कंपनी का खुलासा तब हुआ जब तीन लोगों ने इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया था। ये कंपनी नौकरी के नाम पर लोगों को वीज़ा देती है, लेकिन जब लोग एयरपोर्ट पर जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनके पास जो वीज़ा है वो फर्जी है। मिला जुलाकर बात यही है कि पटना में नौकरी के नाम पर फर्जीवाड़ा आए दिन बढ़ता जा रहा है। बाकी इसको लेकर जो भी अपडेट्स आएगा हम आपको जरूर बताएंगे। आगे की खबरों के लिए आप जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।